नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल success place में। इस वीडियो में हम बात करेंगे उन कंपनीज के बारे में, उन ब्लू चिप कंपनीज के बारे में जो आपको bonus दे सकता है। तो आगे आने वाले समय में जो कंपनी bonus दे सकता है उसके बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो उससे पहले बता दें, हमारे चैनल पर स्टॉक मार्केट और म्यूचुअल फंड से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो है जिसे देख करके आप इन्वेस्ट करना सीख सकते हैं स्टॉक मार्केट और म्यूचुअल फंड में। और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना ना भूले, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो दोस्तों ये है ब्लू चिप कंपनियों के लिस्ट। इस लिस्ट में हम आपको कम से कम 20 स्टॉक्स बताएंगे, मतलब ब्लू चिप स्टॉक्स बताएंगे जो कि आगे आपको bonus दे सकता है। इस लिस्ट में हमारा जो पहला स्टॉक्स है वो है रिलायंस। दोस्तों रिलायंस को हमने शामिल इसलिए किया है क्योंकि आप जान सकते हैं कि उसका डेप्ट अब बिल्कुल खत्म हो चुका है। उन्होंने जो प्रोमिस किया था मुकेश अंबानी जी ने कि 2021 तक हम डेप्ट को खत्म कर देंगे, वो 2020 में भी क्लियर हो चुका है। अगर डेप्ट रिलायंस का पूरी तरह से जीरो हो गया तो आप समझ सकते हैं कि इसके पास जो कैश रिजर्व है वो है 4,26,000। तो जब ये अपने रिजर्व को यूज करना चाहेगा अपने बिजनेस को आगे एक्सपेंड करने के लिए, तो निश्चित है ये शेयर होल्डर को वो जो रिजर्व और सरप्लस कैश है उसको यूज करने के बदले शेयर होल्डर को क्या करेगा, bonus share देगा। तो bonus share जब ये इश्यू करेगा रिलायंस तो डेप्ट तो जीरो हो चुका है, तो जब इश्यू करेगा तो वो क्या करेगा, अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए करेगा। तो रिलायंस जो है काफ़ी दिनों से bonus नहीं दिया है, तो ऐसे में उम्मीद है कि रिलायंस आपको आगे bonus दे सकती है। तो bonus का फायदा तभी होता है जब आपका जो प्राइस है वो ग्रो करे, मतलब आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो ग्रो करता है, उसके बाद आपको bonus मिलता है, तो उससे आपको बेनिफिट होता है, ना कि जब bonus आए तब आप शेयर बाय करें। उसके बाद दूसरा है हमारा इन्फोसिस। अभी तो जानते हैं सबसे ज़्यादा bonus देने में इन्फोसिस ही है। अभी जो रिसेंट टाइम है उसमें जो रेगुलर इंटरवल पे, मतलब रेगुलर समय पर जो bonus दे रहा है वो है इन्फोसिस। और यहाँ पर पी रेशियो भी लिखा है, रिलायंस का पी रेशियो 37 है, काफ़ी हाई है, और इन्फोसिस का मात्र 20 है। और साथ ही साथ बता दें इसमें हम उन कंपनियों को शामिल नहीं किया है जैसे कि फाइनेंस सेक्टर से हो गया, ऑटो सेक्टर से हो गया, क्योंकि ये कंपनी अभी परफॉर्म करने वाली नहीं है। क्योंकि आने वाला जो समय है आप देख सकते हैं, और अभी का जो समय है उसमें जो हमारा फाइनेंस सेक्टर है, बैंकिंग सेक्टर है, और जो हमारा NBFC sector हो गया, उसके बाद ऑटो सेक्टर हो गया, ये सब अंडर परफॉर्म रहेगा। तो जब प्राइस में मूवमेंट ही नहीं होगा, प्राइस में ग्रोथ ही नहीं होगा, तो वो कंपनियां bonus कहां से देगी। वो अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए नहीं सोचेगा, बल्कि अपने बिजनेस को सर्वाइव करने के लिए सोचेगा। तो हमने वो कंपनियों को इसमें शामिल नहीं किया है जो कि अभी सर्वाइव करने के लिए सिर्फ सोचेगा, सर्वाइव करने के बारे में सोचेगा। तो इन्फोसिस जो IT कंपनियां हैं, टेक्नोलॉजी कंपनियां, उसका तो बूम आने वाला है आने वाले समय में। तो ये कंपनियां हैं जो कि अभी काफ़ी बेहतर परफॉर्म कर सकती है। IT कंपनियां, इन जो भी टेक्नोलॉजी कंपनियां हैं, साथ साथ जो FMCG, ये तो एवरग्रीन सेक्टर है, FMCG चलता रहेगा।
तो उसके बाद हमारा है TCS, ये रिजर्व और कैश है, देख सकते हैं TCS के पास 78,000 करोड़ का रिजर्व है, करोड़ में है ये सारा रुपीज, इतना करोड़ का। और इसका पी रेशियो देखते हैं, TCS का है 24 और इन्फोसिस का 20। उसके बाद ITC इसका भी बिजनेस जो सिगरेट बिजनेस से प्रभावित रहेगा, स्टेशनरी का बिजनेस प्रभावित रहेगा, लेकिन ये जो FMCG business भी है इनका, एग्रीकल्चर बिजनेस भी है, वो सारे बिजनेस इनका परफॉर्म करेगा। तो ITC, तो इसके पास 58,000 करोड़ का रिजर्व है। ITC का जो पी रेशियो है देख सकते हैं 15 का है, काफ़ी लो पी रेशियो पर आपको मिल रहा है। उसके बाद हमारा पांचवा है वो है HCL take. HCL take ये भी IT कंपनियां है और 38,000 करोड़ का इसके पास रिजर्व है और डेप्ट बिल्कुल जीरो है, 18 का पी रेशियो है। उसके बाद छठे नंबर पे है हमारा विप्रो। जो हमारा स्टॉक मार्केट है उसमें सबसे ज़्यादा bonus देने वाली कंपनियां वो है विप्रो। सबसे ज़्यादा बार जो कंपनियां bonus दी है वो है विप्रो। अगर इसके 100 शेयर खरीदे होते तो अभी आपके पास करोड़ों शेयर होते, समझ सकते हैं इतना ज़्यादा bonus share दिया है ये कंपनी। मतलब 100 शेयर खरीदे होते इनके जब IPO आया था उस टाइम पे, तो अभी आपके पास करोड़ों शेयर होते। तो इसके पास जो कैश रिजर्व है वो 55,000 करोड़ का है। उसके बाद जो डेप्ट है कंपनी के पास 5,000 करोड़ का है। उसके बाद पी रेशियो जो है 15 का है। उसके बाद है हमारा टेक महिंद्रा। टेक महिंद्रा इसके पास कैश और रिजर्व जो है वो है 23,000 करोड़ का कैश रिजर्व है कंपनी के पास, डेप्ट बिल्कुल जीरो है और पी रेशियो हमारा 12 का है। उसके बाद आठवें नंबर पे हमारा लुपिन। फार्मा सेक्टर अगले 2-3 सालों तक परफॉर्म कर सकता है, इसलिए आप फार्मा के जो अच्छे स्टॉक है उसे पिक कर सकते हैं। तो लुपिन फार्मा सेक्टर का एक स्टॉक है जिसका काफ़ी अच्छा मतलब प्रोडक्ट है, काफ़ी अच्छा मार्केट पे पकड़ भी है और इसके पास जो कैश रिजर्व है वो 18,000 करोड़ का है और जो डेप्ट है जीरो है और कंपनी का पी रेशियो देख सकते हैं 57 काफ़ी हाई है। उसके बाद डॉक्टर रेड्डीज लैब, इसका भी काफ़ी डाइवर्सिफाइड बिजनेस है और इसके पास जो कैश रिजर्व है 15,000 करोड़ का और जो इसके पास डेप्ट है 1,062 करोड़ का मामूली सा डेप्ट है और पी रेशियो मात्र 23 का। उसके बाद अरबिंदो फार्मा 13,000 करोड़ का कंपनी के पास देख सकते हैं रिजर्व है और 3,700 करोड़ का कंपनी के पास डेप्ट भी है, लेकिन रिजर्व उसके तुलना में काफ़ी ज़्यादा है। तो और 25 का पी है इस कंपनी के पास। तो जो आपको bonus मिलता है इसी रिजर्व और सरप्लस मनी को, जो रिजर्व और सरप्लस मनी है उसे जब कंपनी यूज करना चाहती है अपने बिजनेस एक्सपेंडिचर में, मतलब अपने ग्रोथ पे यूज करना चाहती है, तो उस रिजर्व के बदले जो शेयर होल्डर होता है उसे वो bonus share देती है, क्योंकि यह जो रिजर्व और सरप्लस मनी होता है वो होता है शेयर होल्डर का। तो शेयर होल्डर के ही मनी को जब यूज करना चाहता है तो उसके बदले में क्या देता है वो जो शेयर होल्डर होता है उसे bonus share दे देता है। तो ये हो गया हमारा अरबिंदो फार्मा। उसके बाद है HUL। HUL भी काफ़ी दिनों से bonus share इश्यू नहीं किया है और ये भी लगातार कंपनी अपना जो मार्केट है उस पर पकड़ बना रही है और लीडर कंपनियां है ये FMCG की और अपना पकड़ और भी ज़्यादा बेहतरीन करते जा रही है। और इसके पास जो कैश रिजर्व है वो 12,000 करोड़ का और कंपनी का पी रेशियो है 73, काफ़ी हाई पी है। उसके बाद हमारा अगला है 12 नंबर पे एवेन्यू सुपरमार्ट। ये भी कंपनियां काफ़ी बेहतरीन है, ये काफ़ी ग्रोथ पर ध्यान दे रही है और कंपनी के पास 10,000 करोड़ का कैश और रिजर्व और सरप्लस मनी हो चुका है। तो ये कंपनी काफ़ी एक्सपेंडिचर पर ध्यान दे रही है। तो ऐसे में जब ये एक्सपेंडिचर पर ध्यान दे रही है तो हो सकता है ये जो है अपने शेयर होल्डर को bonus share दे सकती है, क्योंकि ये अपने रिजर्व सरप्लस मनी को निश्चित है कि डिविडेंड में नहीं बांटने वाली है, ये अपना उस मनी को यूज करने वाला है। तो जैसे यूज करेगा तो निश्चित है bonus share इश्यू करेगा। और इसके पास डेप्ट मात्र 246 करोड़ है, मामूली डेप्ट है। उसके बाद हमारा इसका जो पे रेशियो है 109 है, काफ़ी हाई पी पर मिल रहा है क्योंकि ये स्टॉक्स भी काफ़ी बेहतरीन है और फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, मैनेजमेंट भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो उसके बाद हमारा अगला है डिविज लैब। डिविज लैब देखते हैं 7,300 करोड़ का इसके पास कैश रिजर्व है और इसका जो पी रेशियो है 45, डेप्ट बिल्कुल जीरो है कंपनी के पास। ये कंपनियां भी अपने काफ़ी मतलब हाई वैल्यूएशन पर पी पर चल रहा है, देख सकते हैं 45। तो ये कंपनियां भी आपको bonus दे सकता है क्योंकि आप देख सकते हैं जो डॉक्टर रेड्डीज लैब है मार्च 23 का है, लुपिन 57 का पी आ चुका है, तो काफ़ी हाई पी पे है। हो सकता है कंपनियां भी अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना चाहे, काफ़ी अभी फार्मा सेक्टर जो है काफ़ी डिमांड में है, तो ऐसे में अपने बिजनेस एक्सपेंड के लिए अगर कैश यूज करता है रिजर्व मनी तो निश्चित है शेयर होल्डर को वो bonus इश्यू कर सकता है। उसके बाद है डाबर, जो कि रेगुलर इंटरवल पर अपने शेयर होल्डर को जो है bonus share देते आया है और इसके पास जो रिजर्व कैश है वो है 4,922 करोड़ का और कंपनी का जो पी रेशियो है 67 का। तो ये भी काफ़ी बेहतरीन कंपनियां हैं, bonus के मामले में लगातार इंटरवल पर अपने शेयर होल्डर को bonus दिया है। उसके बाद है गोदरेज कंज्यूमर। गोदरेज कंज्यूमर भी काफ़ी बेहतरीन शेयर है, 5,110 करोड़ का इसके पास कैश रिजर्व है या कहें सरप्लस मनी है और इसका भी जो पी रेशियो है 56 का है। ये भी काफ़ी बेहतरीन कंपनियां हैं जो रेगुलर इंटरवल पर अपने शेयर होल्डर को bonus share देती है। उसके बाद है मैरिको, 3,455 करोड़ का कैश और रिजर्व मनी है कंपनी के पास। ये भी कंपनी काफ़ी बेहतरीन है, ये भी लगातार इधर फिलहाल के दिनों में bonus share अपने शेयर होल्डर को देते आया है और इसका पी रेशियो 43, डेप्ट बिल्कुल जीरो। तो ये था कंपनियों का लिस्ट। इसमें से आप फार्मा सेक्टर के कुछ स्टॉक चुन लें, IT sector से कुछ स्टॉक चुन लें एक दो, जैसे आप इन्फोसिस चुन लिए, उसी तरह से HCL take को चुन लिए, दो स्टॉक्स उससे चुन लिए। फिर आपको जो अलग अलग है एवेन्यू सुपरमार्ट, रिलायंस, HUL, डाबर, मैरिको, इसमें से कुछ स्टॉक चुन लेना है। तो इस तरह से आपको कुछ स्टॉक चुन करके फिर आपको अपना रिसर्च कर लेना है कि उसका जो पैरामीटर्स है किसी भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का, हमने जो पैरामीटर्स बताया था उस वीडियो को आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके जरूर देखें कि कम से कम आपको 10 पैरामीटर्स देखना चाहिए, 10 पैरामीटर्स पे फिट बैठता है तभी आप उस स्टॉक में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करें। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो चैनल पर जाइए या आई बटन पर क्लिक करके उन वीडियोज़ को देख लीजिए और फिर इन्वेस्ट कीजिए। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लगा होगा। तो वीडियो को लाइक करना है, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना है, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना है और बगल के बेल आइकन को दबा लेना है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।